असलाम वालेकुम वीवर्स कैसे हैं उमीद करते हूँ आप सब खरीयस होंगे आज जो रेस्पी शेयर करें हूँ वो किमा साख की है जो बहुत मज़े की बनती है आप इसे ट्राइ करें और कमेंड बॉक्स में मुझे अपनी राय का जाहर करें चलें रेस्पी की तरफ चलते हैं cooker में half cup oil add किया उसे गरम होने दिया है पिर प्याज आथ कर दिया है जब प्याज ब्रॉइन हो जाए है तो इसमें किमा add कर देना है और इसे ज़ए से miX करना है फिर इसमें वन टेबिली स्फून लाल मिर्श पॉडर आट किया है और वन टेबिली स्फून धनिया एट कर दिया है जीरा वन टेबिली स्फून आट कर दिया है काले मिर्श हाफ टेबिली स्फून आट कर दिया है हल्दी वन टेबिली स्फून आट किया और गरम मसाला 1 टेविलिस्फून एट किया, नमाक अपने टेस्ट के मताबिक आट किया 2 टेविलिस्फवन लसना दरक पेस्ट आट किया, एक गलास पानी डाल दिया है कुकर में इसे 10 में के लिए पका लिया है और ये गल चुका है, अब इसे भून लेता है अब इसमें एक किलो साग एट किया है और इसे अच्छे से मिक्स किया है और इसे इतना पकाना है कि साग गल जाए जब साग गल जाए तो इसमें हरी मेरी डाल के तीन से चार मुन के लिए पकाया है ये देखे मज़ेदाल साग कीमा तयार है आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलती हूँ एक नए रैस्पी के साथ जब तक लिए अजाज़त दें अल्ला हाफिज